नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। एनसीपी गुट के नेता और पूर्व मंत्री बाबा सिद्दीकी मर्डर केस में मुंबई क्राइम ब्रांच ने 18 अक्टूबर को पांच और आरोपियों को गिरफ्तार किया। पुलिस के मुताबिक इन सभी ने मुख्य आरोपियों की हथियार और लॉजिस्टिक सपोर्ट दिया था। सभी को कोर्ट में पेश किया गया और 25 अक्टूबर तक पुलिस रिमांड में भेजा गया है। एक अधिकारी के मुताबिक बाबा सिद्दीकी मर्डर केस में अब तक 9 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। तीन आरोपी फरार हैं। गिरफ्तार हुए पांचों आरोपी मुख्य साजिशकर्ता शुभम लोनकर और मास्टरमाइंड मोहम्मद जिशान अख्तर के संपर्क में थे। ये दोनों अभी फरार हैं। अधिकारी ने कहा, ये गिरफ्तारियां रायगढ़ जिले के पनवेल, करजत और आसपास के इलाकों से की गई है। गिरफ्तार लोगों में नितिन गौतम सप्रे, संभाजी किसान पारदी, प्रदीप दत्तू थोमरे, चेतन दिलीप पारदी और राम फूलचंद कनौजिया शामिल हैं। सप्रे डोंबिवली से हैं, चेतन संभाजी थोमरे ठाणे जिले के अंबरनाथ और कनौजिया रायगढ़ के पनवेल का रहने वाला है। बारह अक्टूबर की रात को बाबा सिद्दीकी की उनके बेटे जिशान के ऑफिस के बाहर गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। हत्या की जिम्मेदारी गैंगस्टर लॉरेंस गैंग ने ली है। गैंग ने बाबा के मर्डर का कारण bollywood सुपरस्टार सलमान को बताया। सलमान को आज भी ईमेल के जरिए जान से मारने की धमकी मिली है। मुंबई पुलिस के मुताबिक आरोपियों से पूछताछ में सामने आया है कि नितिन गौतम सप्रे और फूलचंद कनौजिया इस मॉड्यूल के प्रमुख सदस्य हैं। सिद्दीकी की हत्या में इस्तेमाल किए गए हथियार इस मॉड्यूल ने ही शूटरों को मुहैया कराए थे। हथियारों में विदेश में बनी पिस्टल, टीमोस ग्लॉक और एक देशी पिस्टल भी है। पुलिस के मुताबिक हथियार उत्तर भारत से लाए गए थे। मिड सितंबर में इनकी डिलीवरी की गई। इस मॉड्यूल ने शूटरों को पैसे और लॉजिस्टिक सपोर्ट दिया। फरार आरोपी शिव कुमार गौतम और गिरफ्तार आरोपी धर्मराज कश्यप अगस्त में इस मॉड्यूल के सदस्यों के साथ थे। अधिकारी ने कहा कि ये पता लगाने के लिए जांच चल रही है कि क्या मॉड्यूल ने शूटरों को करजत मुंबई में फायरिंग की प्रैक्टिस में मदद की थी। पुलिस अब इन आरोपियों के लोकल नेटवर्क का पता लगा रही है। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार नितिन गौतम सप्रे हिस्ट्री शीटर हैं। 2015 में एक मर्डर केस में शामिल था। इसके अलावा हत्या के प्रयास और आर्म्स एक्ट के मामले में उसका नाम है। सप्रे पहले भी जेल में जा चुका है। फूलचंद कनौजिया भी हिस्ट्री शीटर है। अधिकारी ने बताया कि क्राइम ब्रांच इसकी भी जांच करेगी कि क्या इन पांचों का सलमान खान के घर पर फायरिंग केस से भी कोई कनेक्शन है। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।